दुख मुक्ति की अवस्था यह है। और यह जो चार आर्य सत्य की चौथी जो कली है, अवस्था है, जिससे दुख मुक्ति का मार्ग कहा है। तो हम कहाँ है, हम कौन सी अवस्था में है, हम दुख क्यों है? जैसे यूएसबी ने अभी बहुत सुंदर धम्मपद की गाथा कही है। तो सब दानम धब्ब धम्म दानम जिनाती, सब रति धम्म रति जिनाती, सब रसो धम्म रसो जिनाती। तो यह जो धम्म का रस है वह सुखद है। जो धम्मदान करना हो या धम्म में सदैव रत होना हो या धम्म का रस पीना हो, सुख कर ऐसी बात है। क्योंकि धम्म पी तो सुखम से थी, सुख से हम जीते हैं और सोते हैं पूरी जिंदगी शांति से। तो सुख की अवस्था जो है तनाव मुक्ति से भी आती है, तृष्णा का क्षय करना। तो इसमें चार आर्य सत्य की बात बुद्ध कहते हैं। आ, बहुत डिटेल में उसमें मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि हमें मुख्य जो आर्य अष्टांगिक मार्ग जो बताया है तो आ, उसका आ, पहला जो अंग है आ, वो हम आज देखने वाले हैं। तो दुख मुक्ति की जो अवस्था है आ, यह जो है बुद्धत्व की श्रेष्ठ ऊंची ऐसी संबोधि की अवस्था, जहां सभी आश्रवों का क्षय होकर चित्त स्थिर और शांति का अनुभव लेता है। और इस अवस्था हमारे सामने, उद्देश्य हमारे सामने, आ, हमें उसे जानते भी है, वह प्रतीत्य समुत्पाद से कार्य कारण भाव से आ, जो निर्माण होता है, आ, तृष्णा से दुख और दुख मुक्ति की अवस्था, और उस अवस्था को आ, प्राप्त करने का मार्ग जो महत्वपूर्ण है। तो यह शिक्षा सभी परंपरा में, सभी धम्म पंथों में यह मूल शिक्षा है। जैसे हमने पिछले बार ऊर्ध्वगामी चक्राकार मार्ग, यह जो अनुभव के द्वारा, साधना के द्वारा इस अलग अलग अवस्था को अनुभव करना, तो यह जो मार्ग है वैसे जो सीधा तो मार्ग है, लेकिन प्रैक्टिकल में अनुसरण करने के लिए कठिन ऐसा मार्ग है। हमें ध्यान की गहराई में जाकर उस अवस्था का अनुभव करना होता है। और यह अट्ठांगिक मार्ग, आर्य अट्ठांगिको श्रेष्ठ ऐसा मार्ग, जैसे बुद्ध धम्मपद में कहते हैं कि ये जो मग्गान अट्ठंडिको सेठो सच्चाणम चतुरम पदम, सभी मार्ग में आर्य अट्ठांगिक मार्ग है, प्राकृत में जैसे कहते हैं आर्य अट्ठांगिक मार्ग, हम है उसका जो हिंदी का अनुवाद है, तो आर्य जो ऐसी बात है जो सर्वश्रेष्ठ ऐसी, जहाँ सत्यता का स्पर्श होता है ऐसी मन की अवस्था, आर्य जहाँ अट्ठांग मार्ग जो है सम्यक दृष्टि का जो मार्ग है, तो जहाँ पहला जो अंग है सम्यक दृष्टि, तो परिपूर्ण ऐसी दृष्टि जहाँ सत्यता का स्पर्श होता है, ऐसा आर्य अष्टांगिक परिपूर्ण ऐसा मार्ग जो धीरे धीरे संपूर्णता विकसित होता है हमारे अस्तित्व से, काया वाणी और मन के द्वारा बना हुआ हमारा अस्तित्व। आ, हम इस अष्टांगिक मार्ग के द्वारा सर्व सर्वो श्रेष्ठ ऐसे मार्ग के द्वारा अगर अनुसरण करते हैं, उस मार्ग से चलते हैं, आठ अंग जो है जो परिपूर्णता से अलग अलग एक वृक्ष की शाखाओं के द्वारा विकसित होता है। तो इसकी पहली जो कली है वह है सम्यक दृष्टि। आठ अंगों से जो अट्ठांग मार्ग व्यक्त की होता है, तो उसमें सम्यक दृष्टि यह हमने कई बार अपने वर्ग में, अभ्यास वर्ग में या शिविरों में भी सुना होगा। तो बहुत बड़ा लंबा विषय है, कई दिन इस अभ्यास को समझने के लगते हैं, शिविर लगता है। लेकिन हम आज कुछ चंद महत्वपूर्ण बातें जो है आज के प्रवचन में सुनने वाले हैं, क्योंकि कम समय में इतना बड़ा अभ्यास तो समझना आसान नहीं है। आप लोग कई दिनों से प्रयास कर रहे हैं, तो निश्चित ही वह समझ समझने की हम कोशिश करने वाले हैं। तो सम्यक का मतलब जो परिपूर्णता है, जैसे जैसे एक बीज से वृक्ष फलित होता है, शाखाएं बढ़ती है, उस वृक्ष को फूल और फल लगते हैं। तो यह जो प्रक्रिया है धीरे धीरे विकसित होती जाती है, उसमें परिपूर्णता आती है। तो ऐसा ही इस अष्टांग मार्ग के पहले अंग को हम परिपूर्णता से धीरे धीरे विकसित करते हैं, जिसमें हम एक जीव होते हैं, परिपूर्ण होते हैं। तो ऐसी दृष्टि जहाँ देखने की जो क्षमताएँ है, दर्शन जो है परिपूर्णता की ओर जाता है, जिसे हम हमारी क्षमता जो है पूरी तरह समझने की कोशिश करते हैं। तो सम्यक दृष्टि जो है वह समझने के लिए हमें सहारा लेना पड़ता है। ये जो सर्वांगिक दर्शन है, दृष्टि जो है, उसे समझने के हमारे कल्पनाओं की मदद लेना पड़ता है। यह जो सिंबल जो है, चिन्ह जो है, प्रतीक जिसे कहते हैं, तो इन बातों की मदद लेना पड़ता है। तो यह जो है दर्शन मार्ग हमारे दृष्टिकोण के साक्षात्कार से हम अनुभव कर पाते हैं। और यह निश्चित ही अष्टांग मार्ग का अभ्यास जो है वह अनुभव का विषय है। तो जब उसका जो उगम होता है, सम्यक दृष्टि की जो एक बूंद जो है, झलकियां जो है निर्माण होती है, उसे समझना, उसे पकड़ के उसकी स्मृति बरकरार रखना। तो भंते संघरक्षित उसके कई उगम के स्रोत बताते हैं। यह जो अंतर्दृष्टि की बात है हमारे भीतर से आती है, सम्यक दृष्टि की बात जो है, तो हमारे जीवन में कई ऐसे जो कोई दुखद या ऐसा कहिए कि कोई बड़ा प्रसंग आता है जहाँ हम उद्ध्वस्त होते हैं, वियोग होता है या कोई जैसा कहिए कि बड़ा नुकसान होता है, तो हम सोचने लगते हैं कि जीवन में जीवन जो है अनित्य है, बड़े बड़े कुछ भी बातें घटित होता है। जैसे हम चिंतन में भी देखते हैं कि हमारे प्रियजन जो है इनका वियोग होता है, मृत्यु होती है। अभी अभी हमने आकाश भद्र जी का जो दुखद निधन हमने देखा। तो हर मनुष्य को मरना होता है, तो हम उनसे सीख लेते हैं। ऐसे समय में हमारे चित्त के भीतर जीवन के प्रति हम अंतर्मुख होते हैं। हमारी भावना जो है उतना ही कारण नहीं तो ऐसे कई सारे जीवन के कठिन प्रसंग है जहाँ एक भूचाल के जैसा झटका हमें लगता है, तो ऐसे प्रसंग से आ, हमारे भीतर सम्यक दृष्टि का उगम होता है। आ, कोई गूढ़ बात हो, गहन बात हो, हमारे चित्त के भीतर कोई भावनिक उद्रेक जो होता है, भावना सहजता से उभरने लगती है आ, इस गुण अनुभव से, आ, तो इससे भी सम्यक दृष्टि का उगम होता है। आ, हम लोग कोई सुंदर चित्रकारिता हो, कोई सुंदर संगीत हो, आ, क्यों देखने से उनकी गहराई में आ, भीतर जाते हैं। तो आ, हमारी विचार की जो प्रक्रिया है, आ, ऐसे क्षण सहजता से प्रवाहित होती है। जो काव्य जो है, कला जो है, सहजता से अंतर्मन से उभरती है। तो आ, आ, चिंतन के द्वारे, कला के द्वारे, ध्यान साधना के द्वारे आ, हम ध्यान एकाग्रता सकारात्मकता के साथ शुद्ध चित्त में जब चिंतन करते हैं, जैसे कायगता सती का अभ्यास में हम आ, जैसा है वैसा देखने का अभ्यास इस दर्शन से करते हैं तो सम्यक दृष्टि का उगम होता है। हम किसी को मदद करते हैं, किसी के सेवा करते हैं, कोई जो पीड़ित है, रुग्ण है, उनकी सेवा करने में हमारे चित्त के भीतर जो करुणा भाव का उदरे का कुछ बिंदु निकलता है, तो रुग्ण सेवा, वयोवृद्ध के साथ समय बिताना, कोई जो मनोरुग्ण है, जो परेशान है, उसे मदद करने के लिए हम समय निकाल कर जब ऐसे कार्य को जुड़ते हैं तो हमारे चित्त के भीतर सम्यक दृष्टि का उगम होता है। जीवन की जो अनुभव है, जो जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं तो अनुभव के द्वारा वृद्ध जब हम होते हैं तो कई सारे जीवन अलग अलग, जिसे आ, क्या उन्हाळा पावसाळा जिसे क्या कहते हैं, तो ज्यादा से ज्यादा हमने देखे हैं, परेशानी का सामना किया है, तो उम्र के साथ साथ भी सम्यक दृष्टि का उगम होता है। तो अलग अलग लोगों को अलग अलग समय, अलग अलग परिस्थिति में यह जो सम्यक दृष्टि की बात है, अनुभव आने लगती है। तो जागृति के साथ अगर इस अनुभव को हमने चित्त के अंतर्मुख परिवर्तित किया तो भीतर से सम्यक दृष्टि उभरने लगती है। तो ज्यादा डिटेल नहीं जाऊंगा। तो अलग अलग ये जो कारण है सम्यक दृष्टि के, इस दर्शन मार्ग का जो उगम है उसको पकड़ के रखना, उसके साथ रहना, हमारे भीतर उसका संगोपन करना, उसका विकास करना, सदा सर्वदा हमारे विकास में हम प्रयत्नरत रहकर यथावकाश उस अनुभव को हमारे भीतर समा लेना, संपूर्ण हमारे अस्तित्व को बदलने के लिए इस अनुभव का उपयोग करना, यह महत्वपूर्ण बात है। और उसी से ही यह जो दृष्टि मार्ग है, दर्शन है, अस्तित्व का सत्य दर्शन को देखने की परिपूर्ण दृष्टि है, वह विकसित होती है। तो सम्यक दृष्टि ऐसी बात है, अलग अलग परिस्थिति में अलग अलग अनुभव के साथ वो विकसित होती है। तो इसे देखने के जो तरीके हैं, जैसे दर्शन मार्ग और भावना मार्ग, दो मार्ग के द्वारा इस आर्य अष्टांगिक मार्ग को हम देख सकते हैं। तो सम्यक दृष्टि यह ऐसी बात है, हमारे दर्शन मार्ग को गहराई से विकसित करने के लिए वह प्रयत्नरत होती है। तो यह जो कई सारे अभ्यास जो है, जहाँ पे परंपरा योगाचार हो, माध्यमिका हो, सौत्रांतिका हो, सर्वास्तिवाद हो, ऐसे कई सारे अलग अलग बौद्ध धर्म के जो पंथ है वह समृद्ध बने, धर्म को विकसित करते गए, क्योंकि वो चिंतन से, ध्यान से, उनके अनुभव से उभरे हैं। तो ये जो सैद्धांतिक दृष्टि है, यह संपूर्ण परिपूर्ण दर्शन मार्ग को गहरी करने के लिए मदद करती है। हमारे अंतर्दृष्टि का अनुभव जो है बौद्धिकता के साथ अभिव्यक्त करना, तो जो हम अभी समझने की कोशिश कर रहे हैं, सम्यक दृष्टि को समझने की कोशिश कर रहे हैं, तो यह यही दर्शन मार्ग को बौद्धिकता के द्वारा अभिव्यक्त करने की हम कोशिश कर रहे हैं। तो इसी से ही हम अस्तित्व के सत्य दर्शन के अनुभव के साथ रहने की कोशिश करते हैं। तो आ, सम्यक दृष्टि जिसे दर्शन मार्ग कहते हैं। दूसरा जो भावना मार्ग है, जिन भावना मार्ग को इस दर्शन मार्ग के द्वारा हम परिपूर्ण बनाने के लिए, विकसित करने के लिए प्रयत्न कर सकते हैं। तो जितने भी आगे के मार्ग हो, सम्यक संकल्प, वाचा, कर्मांत, आजीविका, सम्यक स्मृति, समाधि, सभी आर्य अष्टांगिक मार्ग के बाकी के सभी अंग है। तो यह सम्यक दृष्टि के द्वारा ही खुलते हैं, फूलते हैं। जो भी हम इस दर्शन मार्ग समझे। तो सम्यक दृष्टि जो है वह दर्शन मार्ग के द्वारा हम अस्तित्व के सत्य दर्शन को देखते हैं। तो उसके जो है तो दो माध्यम है जिनसे हम सम्यक दृष्टि को समझ सके, देख सके। पहला मार्ग जो है, जो भी प्रतिमाएँ है प्रतिमा की भाषा है, प्रतीकों की भाषा है, रूपकों की भाषा है, इनके द्वारा हम इन दृष्टिकोण को समझे। और दूसरा मार्ग जो है, हमारी कल्पना सैद्धांतिक तौर पर परिवर्तन के द्वारा भावनिक अंग अंग में उतारे तो ऐसा दूसरा भावनिक अंग कल्पना के द्वारा, तो उससे जो भी अलग अलग सिद्धांत है वह समझने की कोशिश उससे करते हैं। तो पहला जो अंग है जो प्रतिमा के द्वारा सम्यक दृष्टि के अस्तित्व के दर्शन को देखने वाला अंग, तो जहाँ पे तीन बातें हम देख सकते हैं। ऐसे कई सारे प्रतीक है जहाँ से सम्यक दृष्टि को समझ सके। तो पहला जो प्रतीक है उसमें भव चक्र बताया गया है। तो बहुत विस्तार से बहुत बड़ा यह विषय है। तो हम केवल उसमें कुछ सार देखने की कोशिश करें। भवचक्र जो चित्र है, कई सारे विहार चित्र को देखकर उसके जो चार परिघी है, वर्तुल है, तो वह हमारे अस्तित्व, हमारे जीवन के साथ जैसा है वैसा संस्कारिता को देखने के साथ अनुभव करना उसमें है। तो मूल जो है, मूल क्लेश, जहाँ लोभ, द्वेष, मोह, यह जो मुर्गा, सांप और सुअर का चित्र मूल चक्र में बताया है, जो चक्र को घुमाता है। मूल क्लेशों के कारण, क्लेशों के कारण हम संस्कारिता में फंसे रहते हैं और एक के कारण दूसरा और तीसरा, ऐसा क्लेश हमारे भीतर निर्माण होते रहते हैं। उसके बाद दूसरा जो सर्कल है, जहाँ सफेद भाग और काला भाग, जहाँ जो सुख की अवस्था है, जो सफेद सफेद बाग में, तो वह नैतिकता का मार्ग प्रतीक बताता है। अगर हम कुशल कर्म करते हैं तो सुख निर्माण होता है और अकुशल कर्म से दुख निर्माण होता है। तो यह जो चक्र है, हम सदा सर्वदा एक ही अवस्था में नहीं रहते, मन की अवस्था बदलती रहती है और उसी कारण हम कभी अकुशल कर्म करते हैं, कभी कुशल कर्म करते हैं। जब कुशल बात का कुशल प्रयास हमारा होता है तो ऊपरी ओर सफेद ओर और अकुशलता के साथ काला भाग की तरफ नीचे गिरते, फिर से प्रयास, फिर से गिरना। तो यह दो वर्तुल। और तीसरा जो है हमारे से मन की मानसिक अवस्थाएं जो है वह बताए कि देवलोक हो, असुर लोक हो, प्रेत लोक, नरक लोक, मनुष्य लोक, प्राणी लोक, तो अलग अलग इस अच्छे मानसिक अवस्था में हम समय समय में रहते हैं। हमारी मन की अवस्था हम ही परखते, हम ही समझते हैं। तो इस धम्म की ओर जाने के लिए इस अवस्था को पहले समझना होता है। जो आखिरी का जो परिवर्तन है कार्य कारण भाव का, प्रतीत्य समुद्भाव का, जहाँ अज्ञानता से अलग अलग श्रृंखलाएं, निदान चेन की श्रृंखला, जैसे इसका निदान चेन का ध्यान भी हम सतिपट्ठान के अभ्यास में करते हैं। तो कैसे अज्ञानता से संस्कार, विज्ञान, नाम रूप, षडायतन, स्पर्श, वेदनाएं, तृष्णा, उपादान, भव, जाति, जरा, मरण की वो एक के साथ एक पर डिपेंड दूसरी अवस्था, और यह सभी जो चारों जो सर्कल है भव चक्र के घेरे में हमें घुमा के रखते हैं। तो यह जो यह जो कार्य कारण भाव की जो श्रृंखला है, तो इसे समझना, इसे अस्तित्व कहा है। अस्तित्व का सत्य दर्शन जो है वह संसारितता में होते हैं। हम संसार में रहते हैं, तो हम जहाँ है, जहाँ अभी इस क्षण हमारे मन की अवस्था को समझना, जानना, इसीलिए हमें सतिपट्ठान का अभ्यास मदद करता है। सतिपट्ठान के द्वारा काया की, मन की, चित्त की, भावनाओं की अभी की अवस्था हम आ, समझने की कोशिश आ, करते हैं। तो एक ही समय एक ही कार्य एकाग्रता से करना, हम अब क्या कर रहे हैं इसी क्षण के साथ, क्या हम अनुभव के साथ जी रहे हैं। तो कायगता सती के अभ्यास के द्वारा हम कोशिश करते हैं। और दूसरी बात, हमें कहाँ जाना, कौन से स्टेशन से बैठना और कौन से स्टेशन में पहुंचना है, कौन सी गाड़ी पकड़ना है, तो हम अभी के इस मन की अवस्था को जानकर बार बार जागरूक रहकर, जिसे स्मृति संप्रजन्य कहते हैं, तो बार बार स्मृतियों को उजागर करते रहना और हमें जाना है बुद्ध की ओर। तो दूसरी प्रतिज्ञा प्रतिमा है भगवान बुद्ध। जब बुद्धानुस्मृति हम करते हैं, अलग अलग बुद्ध रूपों को देखते हैं, अलग अलग रंगों के पंच बुद्ध मंडल देखते हैं, उनके साथ रहने की कोशिश करते हैं, तो हम इस अवस्था से उस अवस्था की ओर, इस पार से उस पार की ओर हमें बार बार ध्येय हमारे सामने उत्तुंग हिमालय की भांति सामने रखकर हमें चलना होता है, प्रयास करना होता है। और यही तीसरा जो मार्ग जो है, जैसे अट्ठांग मार्ग हो या ऊर्ध्वगामी चक्राकार मार्ग हो, सप्तबोधांग का मार्ग हो, पारमिता के द्वारा हो, तो अलग अलग ये सफर के साधन जो है, बसेस है, ट्रेन है, एरोप्लेन है, हमारी बाइक गाड़ी है, साइकिल है या पैदल चलना है, साधन तो है, लेकिन साधन के द्वारा आ, हमारे कल्याण मित्र के मार्गदर्शन के साथ, क्योंकि जैसा है ऐसा खुद को आ, देखना आ, हमें असंभव है, तो हमारे कल्याण मित्र हमें इसलिए मदद करते हैं, बार बार हमारे मन की अवस्थाओं को हम कैसे है इसे देखने वाले, बताने वाले हमारे कल्याण मित्र आचार्य उपाध्याय हमें इस मार्ग की ओर ले जाने में मदद करते हैं। तो जैसे यह सुंदर रूप वाले बुद्ध जो है, नीले रंग के, पीले रंग के, हरे रंग के, सफेद रंग के, अलग अलग पांच बुद्ध मंडल जो है, लाल रंग के भी है पश्चिम की, उनकी अलग अलग दिशा है, उनके अलग अलग चिन्ह है। तो हम बुद्धानुस्मृति से बुद्ध की ऊंची मानसिक अवस्था के साथ हमारी मानसिक अवस्था का स्पर्श करते हैं, अंतर्मन से स्पर्श करते हैं, श्रद्धाओं के द्वारा स्पर्श करते हैं। जब चित्त के भीतरी इस अंतर अवस्था को अंतर्मुख के साथ स्पर्श होकर हम बुद्धानुस्मृति करते हैं, तो बुद्ध का, बुद्ध के अस्तित्व का यथार्थ ज्ञान दर्शन जो है, जैसा है ऐसे देखने की दृष्टि जो है विकसित होती है। और इसलिए ये जो मार्ग है, चाहे ऊर्ध्वगार चक्राकार मार्ग के हो, तो इस बुद्ध मंडल की परिधि तक इस भवचक्र की अवस्था से पहुंचने के लिए मदद करता है। तो ये जो प्रतिमा है, सुंदर बुद्ध की प्रतिमा है, और हम अभी जहाँ है वह संस्कारिता है, बुद्ध जहाँ है वह असंस्कारिता है।
तो संस्कारितता से असंस्कारितता की ओर जाने के लिए प्रयास प्रयत्न करना, प्रयास करना, और इसलिए इस मार्ग का सत्य दर्शन, मार्ग का दर्शन जो है उसकी सत्यता जो है, जैसे अस्तित्व का भी सत्य दर्शन जो है, भवचक्र का सत्य दर्शन, सत्य स्वरूप जानकर समझकर हम आगे का सफर, मार्ग का सफर, मार्ग का सत्य दर्शन जो है, तो यह जो बुद्ध जो है, बुद्ध के गुण विशेषताओं के साथ उनके स्वभाव गुणों को विकसित करके हम उस तरफ जा सकते हैं। तो यह जो तीनों प्रतिमाएं जो है, जिसे आ, आ, कहा है भवचक्र बुद्ध और उस ओर जाने वाला मार्ग, तो सिंबॉलिक जो भाषा है, प्रतीका की भाषा है, प्रतिमा की भाषा है, तो अंतर्मन से भरती है। जैसे सम्यक दृष्टि का उगम जो है गुणता के साथ, चिंतन के साथ, सुंदरता के साथ, कलाओं के साथ, अगर हम इस आ, साधन को बार बार इस्तेमाल करते हैं तो सहजता से चित्त के भीतर आ, यह जो आ, उभरने वाले जो मन की अवस्था है, तो संस्कारिता के अ, से असंस्कारिता की ओर जाना, और इसलिए हमें यह सम्यक दृष्टि के उगम होने के लिए, विकसित करने के लिए यह तीनों प्रतिमाएं मदद करती है। उसके बाद जो कल्पनाओं के बाद बुद्ध कहते हैं, भंते जी कहते हैं अष्टांगिक मार्ग में सम्यक दृष्टि जो है, इस दर्शन, तात्विक दर्शन, ये जो फिलोसॉफी की बात है, बौद्धिक बात है, तो जहाँ आर्य सत्य को समझने के लिए इस तत्व ज्ञान के साथ साथ हमारे भीतर जो श्रद्धा बल विकसित होता है, हमारे जीवन में आने वाले दुख कठिनाई को अगर हम समझते हैं, जैसे दुख जो है शारीरिक दुख, कोई उंगली कटती है या कोई हमें बीमार गिरते है, तकलीफ होती है, कोई पैर को चोट लगती है, तो दुख तो होता ही है। हमारे अजागरूकता के कारण होने वाला दुख, क्योंकि अजागरूकता के साथ ही काया को कोई खरोच होती है तो दुख होता है। इस दुख के बाद दूसरा असमाधान का दुख है, जो चीज के पीछे जो आ, हम दौड़ते हैं, अगर वह चीज नहीं मिला, अगर मिली भी तो वह क्षणिक है, वो टूट भी सकती है, अनित्य है, फूट भी सकती है, बदल सकती है। जीवन की यह अनुभव हमें सिखाते हैं कि असमाधान जो है वह दुख कारक बात है। और संस्कारिता में दुख है तो संस्कारिता से परे असंस्कारिता जहाँ निर्वाण है वही सर्वश्रेष्ठ परम सुख है। जब तक निर्वाण की प्राप्ति नहीं होती तो हमारे अस्तित्व में दुख की क्षमता जो है छिपी है। आज जो हम सुख महसूस करते हैं तो वह निरंतर रहने वाला नहीं है। अगर इसे हम आ, अंतर्मुख होकर समझने की कोशिश करते हैं तो चाहे कितने भी कठिनाइयाँ हमारे जीवन में आए तो हम हमारे चित्त को विचलित ना होने देंगे। जैसे आठ लोक लोक स्वभाव से के साथ संपर्क आने के पश्चात हमारा चित्त अकल्पित अगर रहता है, चाहे लाभ हो, हानि हो, दुख हो, सुख हो, आ, जो नित्य अनित्य जो भी अलग अलग यश अपयश सभी जीवन में आने वाली बात जो है, हम सहजता से स्थिरता शांति के साथ रहे तो इस दुख दुख का अस्तित्व और उसके कारण जो है हर दुख के कारण को समझ सकेंगे। इसलिए हमें इस कायगता सती का सतिपट्ठान का अभ्यास मदद करता है कि कारणों को समझने के लिए जो चित्त में निर्माण होने वाले वेदनाएँ जो है, भावनाएँ जो है, कैसे निर्माण हो रहे हैं, कैसे कारण घटित हुए, कैसे हम क्रोध से उभरते हैं और और आ, आ, काया वाचा मन के द्वारा अकुशल कर्म करते हैं, गाली गलौज करते हैं, अकोधेम अजिनीम आशिम अवधिम, इसने मुझे मारा, इसने मुझे गाली दी, इसने मुझे लूट लिया, इसलिए इसने मुझे, तो हम दूसरों को कारण के जिम्मेदार हमारा सुख को समझते हैं, तो हम ही है आ, हमारे दुख के कारण ढूँढने वाले। तो आ, इसके लिए चित्त की शुद्ध अवस्था जो है, दुख मुक्ति की अवस्था, और उसके लिए आर्य अष्टांगिक मार्ग हमें मदद करता है। तो चार आर्य सत्य से ही दर्शन मार्ग खुलता है और इससे हम संस्कारित अस्तित्व को देख सकते हैं। संस्कार अस्तित्व के तीन जो लक्षण है, संस्कारित जो जितने भी बातें हैं हमारे मन से निर्माण होने वाली, इस कायगता सती के अभ्यास से जैसे हम समझते हैं तो यह जो है संस्कारित अस्तित्व दुखमय है, वह अनित्य है, क्षण प्रतिक्षण वह स्थिर नहीं है, संस्कारिता बदलती रहती है और वह अनात्म भी है। उस अवस्था में ठोस ऐसी कोई बात नहीं है, हमारे विचार सच्चे विचार नहीं है। आज के विचार जो हम आ, आ, जो देख रहे अनुभव कर रहे वो असल नहीं है। हमारी भावनाएँ भी शुद्ध परिशुद्ध ऐसी असल नहीं है। तो आ, यह जो है जब तक हम आ, आ, हमारे खुद को उच्च चित्त के अवस्था में नहीं ले पाते तो तब तक यह जो संस्कारिता है वह शुद्ध नहीं होने के कारण असत्यता ही है। सत्यता जो है असंस्कारिता में है, संस्कारिता में नहीं है। तो इसी कारण इसे दर्शन मार्ग से समझ लेना और इसी से कर्म और पुनर्भव की शिक्षा को गहराई से, जैसे बुद्ध ने अनुभव किया है कि हमारे कर्म कारण जो दुख निर्माण करते हैं, उन कारणों को अगर हम नष्ट करते हैं तो दुख का निर्माण होना बंद होता है और पुनर्भव रुकता है। तो कर्म और पुनर्भव की शिक्षा जो है और जिससे संस्कारितता जो है शून्यता जिसकी चार शून्यता के अनुभव आते हैं, जहाँ पे कोई दुख नहीं है, सुख ही सुख है। तो चार शून्यता में संस्कारी शून्यता, असंस्कारी शून्यता, संस्कारिता में जो है अनित्य है, अनित्यता है, स्थिरता नहीं है, और असंस्कारिता में सुखदता है, चिरंतरता है, सदैव चित्त की अवस्था है। जैसे समाधि के अवस्था में कुशलता का सहजता से बहने वाला प्रवाह चित्त में जागृति के साथ निरंतर रहता है, तो यह असंस्कारित मन की अवस्था जो है, तो जहाँ संस्कारिता भी नहीं है और वह महाशून्यता की ओर ले जाती है, जहाँ ना संस्कारिता है ना असंस्कारिता है, और उसी से ही हम धीरे धीरे शून्यता शून्यता की ओर जाते हैं, जहाँ यह बातें भी, यह शब्द भी केवल ध्वनि है, उसमें कुछ ऐसी बात नहीं है। तो थोड़ा कठिन ऐसी चार शून्यताएं समझना। तो यह जो बात है चार आर्य सत्य हो, आ, कर्म पुनर्भव हो, या संस्कारी अस्तित्व के लक्षण हो, या चार शून्यता जो का अभ्यास है, तो जब तक दर्शन मार्ग को सही तरह से नहीं समझते, बार बार प्रयास नहीं करते, तो यह जो है सती पट्ठान का अभ्यास हमें जैसे बहिया को बुद्ध ने बताया है कि देखते वक्त केवल देखो, सुनते वक्त केवल सुनने का ही काम करो, सुनो, चखते वक्त केवल चखो, स्वाद लेते वक्त केवल स्वाद लो, स्पर्श के वक्त केवल स्पर्श हो। जब हम चलते हैं, जब हम चलित ध्यान करते हैं, जब हम रात का खाना खाने के बाद शतपदी कहते हैं, चलते हैं, जागृति के साथ कुछ समय कायगता सती के अभ्यास के साथ निर्धारित करें। दिन में जो भी हम कर रहे हैं, चाहे बैठे हैं, चाहे सोए हैं, चिंतन कर रहे हैं, चाहे दफ्तर में काम कर रहे हैं, तो पूरे जागृति के साथ अगर आ, आ, खाना भी खाते हो, चाय नाश्ता भी पीते हो, तो पूरी स्मृति उसके साथ अनुभव ले, इसी क्षण के अनुभव के साथ जीने की कोशिश करे, कायगता सती का अभ्यास करे, तो निश्चित ही इसी से जो दृष्टिकोण हमारे विशाल होंगे और सम्यक दृष्टि परिपूर्णता की ओर बदल जाएगी, सम्यकता की ओर बदल जाएगी। तो कायगता सती के अभ्यास में वो ये ताकत है कि हम दर्शन मार्ग को पूरी तरह परिपूर्ण समृद्ध बनाए और भावना मार्ग आगे का विकसित कर पाए। तो बहुत बड़ा यह विषय है। सम्यक दृष्टि को समझना भी थोड़ा कठिन ही है। तो यह प्रैक्टिकल बात होने के कारण इस कायगता के अनुभव के साथ, हमारे काया के साथ, वेदनाओं के साथ, भावनाओं के साथ, चित्त में निर्माण होने वाले धर्म के साथ रहकर अगर हम सराव करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, तो निश्चित ही दर्शन मार्ग समृद्ध होगा और उसके आधार पर जो आगे के भावना मार्ग है तो अष्टांग मार्ग में हम आगे बढ़ पाएँगे। तो आ, सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, शांति से सुन लिया, आभारी हूँ।